हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं जनवरी 2024 उत्तराखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के बारे में। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम उत्तराखंड से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण समसामयिकी घटनाएं हुई हैं या भी जो भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है दोस्तों आपके आगामी यूकेपीएससी और यूके ट्रिपल एससी के सभी एग्जाम्स हेतु उन महत्वपूर्ण थर्टी प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों जैसा कि आपको पता है हमारी करंट अफेयर्स की सीरीज मंथली चलती है, जिसमें हम उत्तराखंड के मंथली करंट अफेयर्स करते हैं और नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर्स को भी कवर अप करते हुए चलते हैं। अगर आपने इससे पहले मंथ तक के करंट अफेयर्स की वीडियोस को नहीं देखा हुआ है तो आप उन वीडियोस को भी जरूर देख लीजिएगा। और आज की इस वीडियो में हम उत्तराखंड के जनवरी 2024 माह के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि आपके आगामी उत्तराखंड के सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स रहने वाले हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर करें। और अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए दोस्तों तो आप हमारी application Uttarakhand GK very easy tricks पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को। आज का हमारा पहला प्रश्न है कि देश की पहली इंडोर आर्चरी लीग का आयोजन कहाँ किया गया? तो देश की पहली इंडोर आर्चरी लीग का आयोजन दोस्तों किया गया देहरादून में। उत्तराखंड के देहरादून में देश की पहली इंडोर आर्चरी लीग का दोस्तों आयोजन किया गया। और कहाँ पर किया गया दोस्तों? परेड ग्राउंड के मल्टीपर्पज हॉल में देश की पहली इंडोर आर्चरी लीग का आयोजन किया गया है। तो देहरादून आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इसे दोस्तों आईपीएल की तर्ज पर ऑक्शन द्वारा किया गया है। इस लीग में छह वर्ल्ड कप रैंकिंग खिलाड़ी, चार अर्जुन पुरस्कार विजेता भी शामिल हैं। इन खिलाड़ियों को पांच अलग-अलग टीमों ने बोली लगाकर खरीदा है। तो याद रखना है आपको, देश की पहली इंडोर आर्चरी लीग का आयोजन कहाँ किया गया है? देहरादून में किया गया है। अगला दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है कि आठवीं स्वच्छता रैंकिंग 2023 में राज्य का सर्वश्रेष्ठ शहर कौन सा है? तो अभी दोस्तों हाल ही में आठवीं स्वच्छता रैंकिंग 2023 जारी की गई है, जिसमें राज्य का सर्वश्रेष्ठ शहर जो है दोस्तों वह बना है देहरादून, ठीक है। यानी कि राज्य का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है हमारा, वह है देहरादून, ठीक है। और देहरादून का हमारे देश में कौन सा स्थान है, कौन से स्थान पर देहरादून है? अड़सठवें स्थान पर है, ठीक है। लेकिन उत्तराखंड में प्रथम स्थान पर कौन है या राज्य का सर्वश्रेष्ठ शहर कौन बना है? देहरादून है। दूसरे नंबर पे हरिद्वार है, तीसरे नंबर पे रुड़की, चौथे नंबर पे हल्द्वानी और पांचवें नंबर पे दोस्तों ऋषिकेश है। स्वच्छता रैंकिंग के अनुसार उत्तराखंड राज्य के सर्वश्रेष्ठ शहर। तो प्रथम स्थान पर कौन है? देहरादून है। अगला हमारा प्रश्न है, ये स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड के बारे में आप देख सकते हैं, ठीक है। पहला दोस्तों राज्य कौन सा है जिसको स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड का पुरस्कार मिला है, वो है दोस्तों इंदौर, याद रखना है आपको, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं।
अगला हमारा प्रश्न है, हाल ही में किसे Tenzing Norgay national adventure award 2023 से नवाजा गया है, यानी कि प्रदान किया गया? किसको Tenzing Norgay national adventure award 2023 प्रदान किया गया? वी वी I am P दोस्तों ये प्रश्न है और इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या? सविता कंसवाल। सविता कंसवाल जी को दोस्तों हाल ही में Tenzing Norgay national adventure award 2023 से सम्मानित किया गया है। सविता कंसवाल अभी कुछ समय पहले दोस्तों काफ़ी चर्चाओं में भी रही थी, आप लोगों ने पढ़ा होगा इनके बारे में। द्रौपदी का डांडा चोटी में दोस्तों जो भूस्खलन आया था या हिमस्खलन दोस्तों हुआ था अक्टूबर 2022 में, उनकी उसमें इनकी मृत्यु हो गई थी, जिस कारण काफ़ी चर्चाओं में ही रही थी। और उससे पहले माउंट एवरेस्ट पर भी इन्होंने आरोहण किया था, तो इसीलिए बहुत महत्वपूर्ण है सविता कंसवाल। इनका संबंध दोस्तों पर्वतारोहण से है और हाल ही में इन्हें Tenzing Norgay national adventure award 2023 से नवाजा गया है। और द्रौपदी का डांडा टू चोटी आरोहण के दौरान दोस्तों अक्टूबर 2022 में हिमस्खलन की चपेट में आने के कारण इनकी मृत्यु हो गई थी और मरणोपरांत दोस्तों इन्हें Tenzing Norgay national adventure award से सम्मानित किया गया है, ठीक है। और सविता कंसवाल के बारे में बात करें दोस्तों तो इन्होंने 12 मई 2022 को माउंट एवरेस्ट और इसके 16 दिन बाद 28 मई को दोस्तों माउंट मकालू पर्वत पर सफल आरोहण किया था, ठीक है। और 16 दिन के अंतराल में माउंट एवरेस्ट और माउंट मकालू का आरोहण करने वाली सविता देश की पहली महिला बनी थी, तो इसीलिए सविता कंसवाल काफ़ी महत्वपूर्ण है। किससे संबंध है इनका? पर्वतारोहण से है। अभी हाल ही में इनकी मृत्यु भी हो गई है और Tenzing Norgay national adventure award 2023 से इन्हें सम्मानित किया गया है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा प्रोत्साहन छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत कब से की गई है? यह भी दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा प्रोत्साहन छात्रवृत्ति योजना की जो शुरुआत है दोस्तों यह की गई है 20 जनवरी 2024 से। कब से? 20 जनवरी 2024 से, ठीक है। तो मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा प्रोत्साहन छात्रवृत्ति योजना के प्रथम चरण में दोस्तों 241 विद्यार्थियों के खाते में डीबीटी के माध्यम से तैंतीस लाख इक्यावन हजार रुपए की धनराशि प्रदान की गई है और राज्य के विश्वविद्यालय परिसरों एवं शासकीय महाविद्यालयों में स्नातक प्रथम वर्ष में प्रवेश करने वाले छात्र छात्राओं को यह धनराशि प्रदान की जाएगी। स्नातक प्रथम वर्ष में प्रवेश करने वाले इन छात्र छात्राओं को बारहवीं के परीक्षाफल में न्यूनतम 80 प्रतिशत प्राप्तांक और महाविद्यालय स्तर पर तैयार संकायवार मेरिट लिस्ट नियमानुसार प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय को तीन हज़ार, दो हज़ार और पंद्रह सौ रुपये की मासिक छात्रवृत्ति दोस्तों प्रदान की जा रही है। अगर प्रथम स्थान है तो तीन हज़ार की, द्वितीय स्थान है तो दो हज़ार की और तृतीय स्थान है तो पंद्रह सौ रुपये की मासिक छात्रवृत्ति प्रदान की जा रही है। उसी के संबंध में दोस्तों ये है। और इसी के साथ साथ अन्य कक्षाओं हेतु छात्रवृत्ति वितरण संबंधी संस्थान स्तर से समर्थ पोर्टल पर वेरिफिकेशन के उपरांत किया जाएगा। तो ठीक है, तो समर्थ पोर्टल से भी दोस्तों एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है, उच्च शिक्षा से संबंधित ये पोर्टल है। और यहाँ पर प्रश्न था मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा प्रोत्साहन छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत कब से की गई है? तो ये दोस्तों बीस जनवरी 2024 से की गई है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा प्रसार भारती का एफएम रिले केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो हाल ही में दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा प्रसार भारती के एफएम रिले केंद्र का उद्घाटन दोस्तों किया गया कहाँ पे? उत्तराखंड राज्य के हल्द्वानी में दोस्तों हाल ही में प्रसार भारती के एफएम रिले केंद्र का उद्घाटन किया गया है। हल्द्वानी तहसील परिसर में आयोजित कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नैनीताल जिले के हल्द्वानी में बनाए गए प्रसार भारती आकाशवाणी के एफएम रिले केंद्र को वर्चुअल रूप से दोस्तों देश को समर्पित किया है। ठीक है, याद रखना आपको कहाँ पे, तेरह हल्द्वानी नैनीताल जनपद में। ठीक है, अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि राज्य के कितने पुलिसकर्मियों को राष्ट्रपति पुलिस पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है? तो राज्य के दोस्तों छह पुलिसकर्मियों को राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है। उत्तराखंड राज्य के कितने पुलिसकर्मियों को? छह पुलिसकर्मियों को राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है। अगर दोस्तों बात करें जो हमारा अभी हाल ही में गणतंत्र दिवस हुआ है, उसके दौरान दोस्तों छह पुलिस अधिकारियों को क्या किया गया है? राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है। आपको यह ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, यहाँ पे कुछ नाम भी दिए गए हैं, आप इनको देख सकते हैं। ठीक है, अगला हमारा प्रश्न है, यहीं से एक और प्रश्न बनता है दोस्तों कि गणतंत्र दिवस के मौके पर उत्तराखंड पुलिस में सेवा के आधार पर 26 अधिकारियों और कर्मचारियों को राज्यपाल उत्कृष्ट सेवा पदक पुरस्कार एवं उत्कृष्ट सेवा सम्मान चिन्ह एवं सराहनीय सेवा सम्मान चिन्ह दिया गया है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण योजना पीएमएफएमई में उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो दोस्तों हाल ही में प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण योजना पीएमएफएमई में उत्तराखंड राज्य को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है दोस्तों? आठवां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, याद रखना है आपको। ठीक है, प्रथम स्थान किसको प्राप्त हुआ है? प्रथम स्थान दोस्तों तमिलनाडु को इसमें प्राप्त हुआ है। तो उत्तराखंड राज्य ने 141 इकाइयों को दोस्तों अपग्रेड किया है प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण योजना के तहत। इसी कारण दोस्तों उत्तराखंड को पूरे भारत में कौन सा आठवां स्थान मिला है। उत्तराखंड ने सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों को अपग्रेड करने में बड़ी सफलता हासिल की है और भारत सरकार की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक कई बड़े राज्यों को पीछे छोड़ते हुए देश भर में दोस्तों यह आठवें स्थान पर पहुंच चुका है, आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तमिलनाडु टॉप पर है, महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर है और मध्य प्रदेश दोस्तों इसमें तीसरे स्थान पर है। यह प्रश्न भी दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि हाल ही में किस संरक्षण का नाम बदलकर सीतावनी संरक्षण आरक्षित किया गया। अभी दोस्तों राम मंदिर का इनॉग्रेशन हुआ है, उद्घाटन किया गया है प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा 22 जनवरी 2024 को। तो उसी में दोस्तों अभी पता है पूरे भारत में ही बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं राम मंदिर की वजह से। तो उत्तराखंड में भी दोस्तों हमारा एक संरक्षण आरक्षित है जिसका नाम चेंज करके कर दिया गया है सीतावनी संरक्षण आरक्षित। तो ये कौन सा संरक्षण आरक्षित है दोस्तों? तो पवलगढ़ जो संरक्षण आरक्षित था उसका नाम बदलकर सीतावनी संरक्षण आरक्षित किया गया है। तो प्रश्न वही है कि हाल ही में किस संरक्षण का नाम बदलकर सीतावनी संरक्षण आरक्षित किया गया दोस्तों? तो जो पवलगढ़ संरक्षण आरक्षित था उसका नाम बदलकर दोस्तों क्या किया गया है? सीतावनी संरक्षण आरक्षित किया गया, क्योंकि ये सीतावनी नामक स्थान में स्थित है, नैनीताल जनपद के रामनगर के पास में यह स्थान पड़ता है दोस्तों। और पवलगढ़ संरक्षण आरक्षित का नाम बदलकर अब सीतावनी संरक्षण आरक्षित किया गया है। अब आप लोगों से एक होमवर्क का क्वेश्चन है कि इस पवलगढ़ संरक्षण आरक्षित, जिसे वर्तमान में सीतावनी संरक्षण आरक्षित के नाम से जाना जाता है, इसकी स्थापना कब हुई थी? ठीक है, तो धामी सरकार ने श्रीराम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के ऐतिहासिक अवसर पर उत्तराखंड के पवलगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व का नाम बदलकर सीतावनी कंजर्वेशन रिजर्व कर दिया गया है। सीतावनी कंजर्वेशन रिजर्व में मां सीता का पौराणिक मंदिर एवं महा ऋषि वाल्मीकि आश्रम भी स्थित है, जिसकी देखरेख क्या होता है, भारतीय पुरातत्व विभाग के द्वारा की जाती है। आपको यह भी ध्यान रखना है।
अगला हमारा प्रश्न है, 22 जनवरी को अयोध्या में आयोजित प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में श्री महेश राम जी को बुलाया गया था, इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो दोस्तों यहाँ से दो प्रश्न बनते हैं। सबसे पहले तो 22 जनवरी को जो अयोध्या में आयोजित प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम था उसमें उत्तराखंड से किसको बुलाया गया था या किस हुड़का वाद्य यंत्र के वादक को बुलाया गया था? तो श्री महेश राम जी को बुलाया गया था। और इसका संबंध दोस्तों किस वाद्य यंत्र से है? हुड़का वाद्य यंत्र से इनका संबंध है, याद रखना है आपको, ठीक है। पिथौरागढ़ जनपद के शिवनी के निवासी हैं श्री महेश राम जी, इनको दोस्तों प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में बुलाया गया था। अगला हमारा प्रश्न है, राज्य में सांस्कृतिक उत्सव का आयोजन कब से कब तक किया गया? तो राज्य में दोस्तों हाल ही में 14 से लेकर 22 जनवरी तक दोस्तों सांस्कृतिक और धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन किया गया, जिसे सांस्कृतिक उत्सव के नाम से भी जाना जाता है। तो राज्य में सांस्कृतिक उत्सव का आयोजन हाल ही में 14 से लेकर 22 जनवरी के मध्य में किया गया था, ठीक है। इसमें दोस्तों प्रमुख जो घाट है उनमें आरती, राम भजन, कलश यात्रा, वॉल पेंटिंग कार्यक्रम आयोजित किए गए, ठीक है। और लाइटिंग, स्वच्छता कार्यक्रम भी दोस्तों इस दौरान चलाए गए थे, ठीक है, याद रखना है आपको। अगला हमारा प्रश्न है, हाल ही में उत्तराखंड के किस व्यक्ति को 2024 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो पद्मश्री पुरस्कार की अभी हाल ही में घोषणा हुई है दोस्तों, जिसमें से उत्तराखंड से वर्तमान में ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जिन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, वो है दोस्तों डॉक्टर यशवंत सिंह कटोच जी, ठीक है। डॉक्टर यशवंत सिंह कटोच जी के बारे में आप लोगों ने भी बहुत पढ़ा होगा दोस्तों, काफ़ी प्रसिद्ध यह इतिहासकार है उत्तराखंड के, ठीक है। और अभी हाल ही में दोस्तों 2024 में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। कौन से पुरस्कार से? पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब दोस्तों यहाँ से मैं आपसे एक होमवर्क का क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि यशवंत सिंह सिंह कटोच जी को तो अभी 2024 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, लेकिन 2023 में उत्तराखंड से कितने लोगों को पद्मश्री मतलब पद्म पुरस्कार मिले थे और कौन-कौन से पुरस्कार मिले थे, ये भी आपको कमेंट बॉक्स में दोस्तों बताना है। अच्छा प्रश्न है, लेकिन इस वर्ष के आधार पर आपको दोस्तों याद रखना है। इस वर्ष दोस्तों यानी कि वर्ष 2024 में पद्मश्री पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? डॉक्टर यशवंत सिंह कटोच जी को सम्मानित किया गया है, ठीक है। अभी हाल ही में दोस्तों 25 जनवरी 2024 को पद्म पुरस्कारों की लिस्ट जारी की गई है, ठीक है, जिसमें उत्तराखंड से किसने पुरस्कार प्राप्त जो प्रताप प्राप्त किया है, ये किया है यशवंत सिंह कटोच जी ने, ठीक है। तो पद्म पुरस्कार 2024, इसमें दोस्तों भारत रत्न किसे मिला था 2024 में, अभी आपसे प्रश्न एग्जाम में पूछा जाएगा। तो स्वर्गीय श्री कर्पूरी ठाकुर जी को अभी हाल ही में दोस्तों भारत रत्न 2024 से सम्मानित किया गया है, ठीक है। पद्म विभूषण से 5 लोगों को, पद्म भूषण से 17 लोगों को और पद्मश्री से दोस्तों 110 लोगों को सम्मानित किया गया है, जिसमें हमारे उत्तराखंड से कौन संबंधित है? यशवंत सिंह कटोच जी संबंधित हैं, ठीक है। यह मूलतः दोस्तों पौड़ी गढ़वाल के मासो गांव के चांदकोट पट्टी के निवासी है, जिन्हें हाल ही में वर्ष 2024 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। अब इनकी दोस्तों कुछ दोस्तों प्रमुख रचनाएं हैं, कुछ प्रमुख क्या हैं पुस्तकें हैं, उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो वह है मध्य हिमालय का पुरातत्व, एक किताब आप सभी लोगों ने पढ़ी होगी। उत्तराखंड का नवीन इतिहास नामक जो पुस्तक है वह भी इनकी है। उत्तराखंड की सैन्य परंपरा, मध्य हिमालय का पुरातत्व, संस्कृति के पदचिन्ह, प्राचीन मध्यकालीन भारतीय नगर कोष, मध्य हिमालय खंड टू और खंड थ्री, सिंह के श्रेष्ठ निबंध, मध्य हिमालय ग्रंथमाला का प्रथम खंड, उत्तराखंड का नवीन इतिहास और गढ़वाल के प्रमुख अभिलेख दोस्तों इनके क्या है प्रसिद्ध पुस्तकें रही हैं। और उत्तराखंड शोध संस्थान उन्नीस सौ तिहत्तर के संस्थापक सदस्य भी यह रहे हैं, ठीक है। तो ये पुस्तकें आपको याद रखनी है, मध्य हिमालय का पुरातत्व, संस्कृत के पद चिन्ह, मध्य हिमालय खंड टू खंड थ्री, उत्तराखंड का नवीन इतिहास, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाता है। स्वच्छता सर्वेक्षण रैंकिंग 2023 में गंगा तटीय शहरों में हरिद्वार का कौन सा स्थान है दोस्तों? तो स्वच्छता सर्वेक्षण रैंकिंग 2023 में दोस्तों गंगा तटीय शहरों में हरिद्वार का भारत में दोस्तों कौन सा चौथा स्थान है। प्रथम स्थान पे है वाराणसी, दूसरे पे है प्रयागराज, तीसरे नंबर पे है, चौथे नंबर पे दोस्तों क्या है हरिद्वार है, ठीक है। तो स्वच्छता सर्वेक्षण रैंकिंग 2023 में गंगा तटीय शहरों में प्रथम स्थान पर कौन सा शहर है पूछा जा सकता है, वहां पे हरिद्वार भी ऑप्शन में दिया जाएगा। प्रथम स्थान पर कौन है दोस्तों? वाराणसी है। और हरिद्वार कौन से स्थान पर है? चौथे स्थान पर है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि राष्ट्रीय युवा महोत्सव के अंतर्गत एकल लोक नृत्य प्रतियोगिता में किसने प्रथम स्थान प्राप्त किया है, ठीक है। तो सृष्टि भारद्वाज जी के द्वारा राष्ट्रीय युवा महोत्सव के अंतर्गत एकल लोक नृत्य प्रतियोगिता में प्रथम स्थान किया गया है, हासिल किया गया है, ठीक है। सृष्टि भारद्वाज ने कुमाऊं के घसियारी गीत पर शानदार प्रस्तुति से महाराष्ट्र के नासिक में 12 से 16 जनवरी तक आयोजित 27वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव में एकल नृत्य में राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान प्राप्त कर देश का नाम रोशन किया है, ठीक है। तो सृष्टि भारद्वाज का नाम आपको याद रखना है और इन्होंने घसियारी गीत पर शानदार प्रस्तुति दी है, ठीक है। तो प्रश्न पूछा जाता है आपसे एग्जाम में कि घसियारी क्या है, ठीक है। तो घसियारी क्या है दोस्तों? एक प्रसिद्ध गीत है। और ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि राष्ट्रीय युवा महोत्सव जो कि हमारा सत्ताईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव था, इसका आयोजन कहाँ किया गया था? महाराष्ट्र के नासिक में इसका आयोजन किया गया था, जिसमें दोस्तों एकल नृत्य में राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान किसने प्राप्त किया है? वह किया है उत्तराखंड में। और उत्तराखंड से किसने? सृष्टि भारद्वाज ने, याद रखना है आपको, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, हाल ही में गिंदी उत्सव का आयोजन किस जिले में किया गया दोस्तों? तो गिंदी मेला या गिंदी उत्सव के नाम से इसे जाना जाता है। माघ माह में इस मेले का आयोजन होता है जो कि पौड़ी गढ़वाल जनपद में दोस्तों आयोजित होता है, ठीक है। कौन सी नदी के किनारे? थल नदी के किनारे दोस्तों यह गिंदी उत्सव आयोजित होता है। इसमें गेंद पकड़ने का मेले के नाम से भी इसे जाना जाता है। और माघ माह की शुरुआत में कई स्थानों पर दोस्तों इस मेले का आयोजन होता है, लेकिन डाडा मंडी और थल नदी का गिंदी मेला पूरे भारतवर्ष में काफी प्रसिद्ध माना जाता है। दूर दूर से लोग दोस्तों इस मेले में भाग लेते हैं, ठीक है। इसमें वही होता है कि गेंद को दो भागों में बांटकर फिर गेंद को खींच खींच कर अपने तरफ, मतलब एक अपने तरफ खींच के भागा जाता है, ठीक है। अब तो अपनी अपनी ओर खींचने की कोशिश की जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य के किस गांव को पहला मॉडल पर्यटन गांव बनाया जाएगा? तो उत्तराखंड राज्य के दोस्तों जो बगोरी गांव है इसको दोस्तों पहला मॉडल पर्यटन गांव बनाया जाएगा। कौन सा? बगोरी गांव। कहाँ स्थित है दोस्तों? उत्तरकाशी में स्थित है। हरसिल से करीब एक किलोमीटर की दूरी पर दोस्तों यह बगोरी गांव स्थित है, जिसे प्रदेश का पहला मॉडल पर्यटन गांव बनाई जाने की बातें सामने आ रही हैं। लकड़ी के नक्काशी वाले घरों की खूबसूरती को और बढ़ाने का काम Delhi school of planning and architecture के द्वारा यहाँ पर किया जाएगा, ठीक है। वहीं देश का प्रथम गाँव कौन सा है दोस्तों? वर्तमान में माड़ा गाँव है जो कि चमोली जनपद में स्थित है। और देश का पहला मॉडल गाँव कौन सा बनेगा दोस्तों? वो बनेगा बगोरी गाँव, जो कि कहाँ पड़ता है? उत्तरकाशी जनपद में पड़ता है। अगला हमारा प्रश्न है, हाल ही में प्रागैतिहासिक कालीन रॉक पेंटिंग राज्य के किस स्थान से प्राप्त हुई है दोस्तों? तो बेरीनाग, पिथौरागढ़ जनपद के बेरीनाग से दोस्तों प्रागैतिहासिक कालीन रॉक पेंटिंग प्राप्त हुई है। इसकी खोज किसने करी है? तरुण मेहरा जी ने इसकी खोज की है और बेरीनाग पिथौरागढ़ से दोस्तों यह रॉक पेंटिंग क्या हुई है, प्राप्त हुई है, जिसमें ग्यारह पुरुष महिलाओं के चित्र और उनके नीचे पशु का चित्र, ओखली, कप मार्क्स और लाखों डियार की तरह चित्र उकेरे गए हैं। याद रखना है, प्रागैतिहासिक कालीन रॉक पेंटिंग राज्य के किस स्थान से प्राप्त हुई है? बेरीनाग से, जो कि कहाँ पड़ता है? पिथौरागढ़ जनपद में। अगला हमारा प्रश्न है, हाल ही में स्टार्टअप रैंकिंग फ्रेमवर्क के द्वारा जारी की गई रिपोर्ट में उत्तराखंड राज्य को किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों यह प्रश्न है। तो हाल ही में दोस्तों स्टार्टअप रैंकिंग फ्रेमवर्क के द्वारा अपनी रिपोर्ट जारी की गई है, इसमें उत्तराखंड राज्य को दोस्तों लीडर्स श्रेणी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो भारत सरकार की स्टार्टअप इंडिया पहल में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए और नवोदित उद्यमी को अवसर प्रदान करने के लिए देश में एक मजबूत स्टार्टअप परिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करने की संकल्पना की गई है, जिसके तहत दोस्तों उत्तराखंड राज्य को लीडर्स श्रेणी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, याद रखना है आपको। ठीक है, बाकी यहाँ पे कुछ चीजें लिखी गई है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। ठीक है, अगला हमारा प्रश्न है, किसे राष्ट्रीय आदर्श युवा विधायक सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया दोस्तों? तो जो कपकोट दोस्तों हमारी जो विधानसभा सीट है उसके जो विधायक हैं सुरेश गड़िया जी, इनको राष्ट्रीय आदर्श युवा विधायक सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है। याद रखना है, ठीक है, किसको? सुरेश गड़िया जी को। ठीक है, भारतीय छात्र संसद की गवर्निंग काउंसिल की ओर से पुणे महाराष्ट्र में तेरहवें वार्षिक राष्ट्रीय समारोह में कपकोट के युवा विधायक सुरेश गड़िया को राष्ट्रीय आदर्श युवा विधायक सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है। आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर उत्तराखंड बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा किसे सम्मानित किया गया है दोस्तों? तो राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर दोस्तों उत्तराखंड बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा सम्मानित किया गया किस किस को? आराधना कैंतुरा और नाजिया को। ठीक है, आराधना कैंतुरा और नाजिया को उनके दोस्तों विशिष्ट आप ये कह सकते हैं बहादुरता के लिए क्या दिया गया है? उत्तराखंड बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा इसे सम्मानित किया गया है। ठीक है, याद रखना है, उत्तराखंड बाल अधिकार संरक्षण आयोग का गठन दोस्तों 10 मई 2011 को हुआ था। इस अवसर पर राज्यपाल ने बहादुर बेटियों कुमारी आराधना और कुमारी नाजिया को उनकी बहादुरी के लिए सम्मानित किया है। पौड़ी गढ़वाल के विकासखंड खिरसू की 10 वर्षीय बालिका आराधना द्वारा 2023 में बहादुरी का परिचय देते हुए गुलदार से अपने 7 वर्षीय भाई की जान बचाई थी उन्होंने। और 2023 में देहरादून के विकासखंड सहसपुर की 10 वर्षीय बालिका नाजिया ने गुलदार के हमले से अपने 3 भाइयों की जान बचाई थी। तो राज्यपाल ने दोनों बच्चियों को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया है। तो ये दोनों ही याद रखना है आपको, आराधना कैंतुरा और नाजिया, जिन्हें उत्तराखंड बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा सम्मानित किया गया है राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर। आप कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है। अगला हमारा प्रश्न है कि एक जिला एक उत्पाद के तहत कृषि क्षेत्र में बेहतरीन प्रदर्शन के लिए राज्य के कितने जिलों को रा, सॉरी राज्य के किस जिले को देश भर में दूसरा स्थान मिला है? तो राज्य का दोस्तों जो हमारा उत्तरकाशी जिला है, इसको एक जिला एक उत्पाद के तहत कृषि क्षेत्र में बेहतरीन प्रदर्शन के लिए देश भर में दोस्तों दूसरा स्थान मिला है। किसको? उत्तरकाशी जनपद को। याद रखना है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। नई दिल्ली में दोस्तों हाल ही में national one district one project award की घोषणा की गई थी, जिसमें कृषि श्रेणी में दोस्तों उत्तरकाशी जिले को धान की खेती के लिए यानी कि लाल धान की खेती के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। आपको ध्यान रखना है, दूसरा स्थान मिला है। अगला प्रश्न है, किस मार्ग का नाम बदलकर दोस्तों नंदा राजजात मार्ग रखा गया है? तो दोस्तों पहले जो थराली से लेकर वाण तक जो मोटर मार्ग था उसका नाम बदलकर अब नंदा राजजात मार्ग रखा गया, क्योंकि जो नंदा राजजात यात्रा है वह भी इसी मार्ग से होकर गुजरती है दोस्तों। वाण गांव और चमोली, चमोली जो वाण और थराली है दोस्तों यह चमोली जनपद में स्थित है। थराली से आप देवाल होते हुए जो वाण का मार्ग है दोस्तों, थराली से पूरा देवाल वाण वाला जो पूरा लोहाबगंज इसमें पड़ता है, यही दोस्तों इसका नाम बदलकर आप नंदा राजजात मार्ग रख दिया गया है। और वाण में ही दोस्तों एक काफी प्रसिद्ध मंदिर है, कौन सा? लाटू देवता का मंदिर। कौन सा? लाटू देवता का मंदिर, ठीक है। और जो वेदनी बुग्याल को रास्ता जाता है वह भी इसी मार्ग से होकर के जाता है, तो याद रखना है आपको नंदा राजजात मार्ग रखा गया थराली वाण मोटर मार्ग का नाम, ठीक है। थराली देवाल वाण मोटर मार्ग का नाम बदलकर आप नंदा देवी राजजात मार्ग होगा। सरकार ने इसका शासनादेश पर दोस्तों मुहर लगा दी है, याद रखना है। और नंदा राजजात यात्रा का आयोजन प्रत्येक बारह वर्ष के बाद में किया जाता है, ठीक है। लास्ट टाइम का हुई थी दोस्तों, लास्ट टाइम इस यात्रा का आयोजन दो हज़ार चौदह में किया गया था। अगला हमारा प्रश्न है, हाल ही में राज्य के किस नदी में चार मुगलकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं? तो गौला नदी जो होती है दोस्तों हल्द्वानी के आसपास के एरिया में प्रवाहित होती है, वहां से दोस्तों क्या है चार मुगलकालीन सिक्के हाल ही में प्राप्त हुए हैं, याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारतवर्ष पर पहली बार उत्तराखंड की झांकी प्रदर्शित की गई, इसकी थीम क्या है? ठीक है, तो भारत पर्वों पर दोस्तों पहली बार उत्तराखंड की झांकी प्रदर्शित की गई थी, इसकी थीम है दोस्तों क्या? विकसित उत्तराखंड। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में दोस्तों भारत पर्व का आयोजन किया गया था, इसमें उत्तराखंड की झांकी भी प्रदर्शित की गई थी और इस बार इस झांकी की थीम थी विकसित उत्तराखंड, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं दोस्तों, इसकी आप फोटो देख लीजिएगा। तो इस बार उत्तराखंड की झांकी में विकास यात्रा का दर्शन शामिल है। लाल किले में दोस्तों तेईस से लेकर इकतीस जनवरी तक मनाए जाने वाले भारत पर्व पर पहली बार विकसित उत्तराखंड की झांकी प्रदर्शित की गई थी, ठीक है, जिसमें उत्तराखंड की विकास यात्रा को दर्शाया गया था, ठीक है। और झांकी के अग्र हिस्से में उत्तराखंडी महिला को पारंपरिक वेशभूषा में स्वागत करते हुए दिखाया गया है। पारंपरिक अनाज मडुआ, झंगोरा, रामदाना और कौनी की खेती और राजकीय पक्षी मोनाल को भी झांकी में दर्शाया गया है। उन्होंने कहा कि विकसित उत्तराखंड की झांकी के मध्य भाग में होम स्टे भी देखने को मिला है। होम स्टे योजना से पहाड़ों में हजारों ग्रामीणों को रोजगार भी मिल रहा है। पिथौरागढ़ जिले के सरमोली को भारत सरकार ने पिछले वर्ष सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गाँव भी घोषित किया था। इसके अतिरिक्त लखपति दीदी योजना से राज्य की महिलाएं आत्मनिर्भर बन रही है। स्वयं सहायता समूह कार्य करते हुए स्थानीय महिलाएं एवं सुंदर पहाड़ों में सौर ऊर्जा और मोबाइल टावर को भी उकेरा गया है। झांकी के अंतिम भाग में all weather road, Rishikesh Karnaprayag rail योजना, रोपवे तथा भारत के प्रथम गांव माणा के लिए रोड कनेक्टिविटी को दर्शाया गया है। तो जो भारत पर्व है इसमें पहली बार दोस्तों उत्तराखंड की झांकी ने भाग लिया है और इस बार की इसकी थीम थी विकसित उत्तराखंड। यहाँ से भी आपको एग्जाम में प्रश्न देखने को मिल सकता है, महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? या दोस्तों यह प्रश्न इस प्रकार से बन सकता है कि वर्तमान में उत्तराखंड की के मुख्य सचिव कौन है? तो हाल ही में दोस्तों इकतीस जनवरी 2024 को राधा रतूड़ी जी को दोस्तों उत्तराखंड राज्य की प्रथम महिला मुख्य सचिव बनाया गया है। ठीक है, तो उत्तराखंड राज्य की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन बने या वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्य सचिव कौन है? राधा रतूड़ी जी हैं, जिन्होंने एस एस संधू जी का स्थान लिया है। ठीक है, याद रखना है, V V I M P question exam में आपको देखने को जरूर मिलेगा। उत्तराखंड की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन है? राधा रतूड़ी। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, महाराष्ट्र में सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव के एकल नृत्य में प्रथम स्थान किस राज्य को मिला है दोस्तों? तो उत्तराखंड को मिला है। यह क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करा चुका हूँ। ठीक है, और इसकी थीम क्या थी इस महोत्सव की? यह थी भारत विकसित 2024 युवाओं द्वारा युवाओं के लिए। अगला हमारा प्रश्न है, भारत सरकार की महत्वाकांक्षी परियोजना पीएमएफएमई सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों को अपडेट करने के मामले में उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? आठवां स्थान है। ठीक है, अगला प्रश्न है, मानसखंड मंदिर माला मिशन के तहत बाहरी राज्य के पर्यटकों को उत्तराखंड पर्यटन से जोड़ने हेतु किन शहरों के मध्य में मानसखंड रेल सेवा की शुरुआत होगी दोस्तों? तो मानसखंड मंदिर माला मिशन जो है दोस्तों, जिस प्रकार चारधाम यात्रा गढ़वाल में है, उसी प्रकार कुमाऊं में दोस्तों मंदिरों को जोड़ने हेतु और पर्यटन को बढ़ावा देने हेतु मानसखंड मंदिर मिशन माला की शुरुआत की गई है, जिसको जोड़ने हेतु दोस्तों या उत्तराखंड को पर्यटन से जोड़ने हेतु किन शहरों के मध्य में मानसखंड रेल सेवा की शुरुआत की जाएगी? तो कोलकाता और टनकपुर के बीच में दोस्तों मानसखंड रेल सेवा की शुरुआत की जाएगी। और कब से होगी इसकी शुरुआत? पंद्रह अप्रैल दो हज़ार चौबीस से होने वाली है, याद रखना आपको। ठीक है, किसके बीच में? टनकपुर और कोलकाता के बीच में। आप दोस्तों यहाँ से मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ जो कि मैंने आपको प्रीवियस मंथ्स के करंट अफेयर्स में भी कराया हुआ है कि मानसखंड मंदिर माला मिशन के अंतर्गत कितने मंदिरों को शामिल किया गया है। ये आपके लिए आज का होमवर्क का क्वेश्चन है। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं है? ठीक है, पहला हमारा ऑप्शन है विश्व के सबसे बड़े गुरुकुल का शिलान्यास जनवरी 2024 में उत्तराखंड के हरिद्वार में किया गया। बिल्कुल सही है दोस्तों, विश्व के सबसे बड़े गुरुकुल का शिलान्यास हाल ही में राजनाथ सिंह जी के द्वारा जनवरी 2024 में उत्तराखंड के हरिद्वार में किया गया। ठीक है, अगला हमारा प्रश्न है, उत्तराखंड में दीदी फूली महोत्सव का आयोजन उत्तरकाशी में किया गया है। बिल्कुल सही है, उत्तराखंड में हाल ही में दोस्तों दीदी फूली महोत्सव का आयोजन किया गया है जो कि उत्तराखंड के उत्तरकाशी जनपद में किया गया है। अगला हमारा ऑप्शन है, उत्तराखंड राज्य की दूसरी वाणिज्यिक कोर्ट देहरादून शहर में स्थापित की गई है। नहीं दोस्तों, उत्तराखंड राज्य की जो दूसरी वाणिज्यिक कोर्ट है, कोर्ट है यह हल्द्वानी में स्थापित की गई है, इसलिए यह ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। जबकि जो पहली वाणिज्यिक कोर्ट थी उत्तराखंड राज्य की वह देहरादून में थी। ठीक है, तो दूसरी वाणिज्यिक कोर्ट कहाँ स्थापित की गई है? हल्द्वानी में स्थापित की गई है। अगला है, मिलेट्स मिशन योजना के अंतर्गत मडुआ खरीद में उत्तराखंड का चमोली जिला प्रथम स्थान पर है। बिल्कुल सही है दोस्तों, मिलेट्स मिशन योजना के अंतर्गत यानी कि मोटे अनाज मिशन योजना के अंतर्गत मडुआ खरीद में उत्तराखंड का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? चमोली जिला प्रथम स्थान पर है, आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, जनवरी 2024 में देश के सबसे सबसे कम उम्र के आईजी कौन बने हैं दोस्तों? तो अरुण मोहन जोशी जी दोस्तों, जिनका संबंध उत्तराखंड से ही है और देश के सबसे कम उम्र के आईजी यह बने हैं, ठीक है, याद रखना है आपको, ठीक है। अगला और दोस्तों आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला राजकीय होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज कहाँ खोला जाएगा? तो उत्तराखंड में दोस्तों भारत का पहला राजकीय होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज खोला जाएगा। तो ये थे दोस्तों आपके जनवरी माह के महत्वपूर्ण उत्तराखंड के करंट अफेयर्स और कुछ क्वेश्चंस आपके करंट अफेयर्स के अगर बच गए होंगे तो मैं आपको नेक्स्ट मंथ के करंट अफेयर्स की वीडियो में वो क्वेश्चंस करा दूंगा। बाकी आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी हमारे चैनल को जरूर शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। आप दोस्तों यहाँ पर चलते चलते अब हम बात कर लेते हैं लास्ट में जनवरी माह के कुछ महत्वपूर्ण दिवसों के बारे में जो कि आपके एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। एक जनवरी को हैप्पी न्यू ईयर तो मनाया ही जाता है, साथ ही साथ वैश्विक परिवार दिवस भी मनाया जाता है। चार जनवरी बहुत महत्वपूर्ण है, विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। छह जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाया जाता है। नौ जनवरी दोस्तों एनआरआई दिवस यानी कि दोस्तों प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, याद रखना है आपको। दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। ग्यारह जनवरी लाल बहादुर शास्त्री जी की पुण्यतिथि है। बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, बहुत महत्वपूर्ण है। बाकी पंद्रह जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है, ठीक है, आर्मी डे पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। तेईस जनवरी को दोस्तों नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती मनाई जाती है और इसी दिन को दोस्तों आप पराक्रम दिवस के रूप में भी जाना जाता है। कब से? दो हज़ार इक्कीस से। तो पराक्रम दिवस भी तेईस जनवरी को ही मनाया जाता है। चौबीस जनवरी राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। पच्चीस जनवरी राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। पच्चीस जनवरी को ही राष्ट्रीय पर्यटन दिवस भी मनाया जाता है। छब्बीस जनवरी गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। छब्बीस जनवरी को ही अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस मनाया जाता है। सत्ताईस जनवरी को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस मनाया जाता है। अट्ठाईस जनवरी को डेटा गोपनीयता दिवस मनाया जाता है। अट्ठाईस जनवरी को ही विश्व कुष्ठ रोग दिवस भी मनाया जाता है और तीस जनवरी को दोस्तों शहीद दिवस मनाया जाता है। तो ये थे दोस्तों आपके जनवरी माह के महत्वपूर्ण उत्तराखंड के करंट अफेयर्स। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।